अब मेरे छेटरे में आना मत बठा रहा हूं तुम्हें मनसोर के सीता मौ में चोरी की मोटरसाइकल की तलाश में पुलिस ने कंजरों के डेरों पर छापा मारा पुलिस के पहुशते ही कंजर भाग खड़े हुए और भाग कर पुडोसी राज्य राजस्थान की सीमा में चले गए ज़राम पुलिस और कंजरों के बीच समबात का एक वीडियो अब सोशल मीडिया पर तीजी से वाइरल हो रहा है जिसमें सितमौ थानप्रभारी दिनेश प्रजापत कंजरों को ललकार से नजर आ रहे हैं और दोबारा कह रहे हैं कि मध्यप्रदेश की सीमा में चोरी नहीं करने की हिदायत भी दे रहे हैं दूसरी और खड़े लोग कसम खा रहे हैं लेकिन पुलिस के डर से वो मध्यप्रदेश की सीमा में लोटन को तयार नहीं है इस दोरान थानप्रभारी उन्हें चोरी की मोटरसाइकल को भी लोटाने के लिए कहते हैं और इसके लिए वे कंजरों को तीन दिन का समय देते हैं ये वीडियो 30 जनवरी का बताया जा रहा है जो कि सोशल मीडिया पर अपतीजी से वाइरल हो रहा है इस वीडियो को ध्यान से देखिए जहां एक और लोग थानप्रभारी के साहस की प्रसंशा कर रहे हैं गौरतलब है कि मनसोर में मज़िप्रदेश और राजस्थान सीमा से 60 इलाकों के में कंजर अक्सर चोरी की वारदात को अंजाम देते हैं जिसके बाद वो राजस्थान की सीमा में भाग खड़े हो जाते हैं शेत्रादिकार के चलते पुलिस को कारवाई करने के लिए जो है पर्मिशन नहीं होने की स्थिती में मज़िप्रदेश पुलिस राजस्थान की सीमा में कारवाई नहीं कर पाती इसी का फाइदा उठा कर कंजर आसानी से वारदात को अंजाम देकर भाग खड़े होते हैं आपको बता दे कि चूरी करने वाले गिरोहों के सदस्य हत्यार बंद होते हैं और मौका आने पर फाइरिंग करने से भी नहीं चुकते पुलिस की दबिश के समय ये लोग अपने घरों को छोड़ कर भाग खड़े हो जाते हैं वहां सिर्फ महिलाएं और बच्चे ही मिलते हैं इसलिए पुलिस को खाली हाथ लोटना पड़ता है लेकिन इस बार पुलिस ने इस डेरे के सदस्यों को घेर लिया और जिसका वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है ये वीडियो आपको कैसा लगा? कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बता हैं और इस तरह के तमाम ख़बरों के लिए बने रहे अमर रुजाला मज्य प्रदेश शत्तसगर के साथ